जाने नदियों से कैसे एकाएक बाहर आ रहे प्राचीन शहर और गांव। ये धरती के लिए है खतरे का संकेत। नई दिल्ली, ऑनलाइन डेस्क। यूरोप समेत विश्व के दूसरे हिस्सों में पड़ती भीषण गर्मी और जंगल में धधकती आग को आने वाले समय की भयावहता का साफ संकेत माना जा रहा है। वैज्ञानिक इसको भले ही क्लाइमेट चेंज का नाम दें, लेकिन ये इससे कहीं अधिक है। यूरोप में भीषण गर्मी की वजह से नदियों का जलस्तर काफी नीचे चला गया है। ऐसे में नदियों के गर्भ से ऐसा कुछ देखने को मिल रहा है जो पहले नहीं देखा गया था। स्पेन में वाल्डेकानास जलाशय में भीषण गर्मी की वजह से पानी का स्तर काफी गिर गया, लेकिन इसके बाद जो कुछ हुआ उस पर हर किसी को यकीन नहीं हो रहा है। पानी के बेहद कम होने के बाद यहाँ पर प्राचीन पत्थरों का समूह दिखाई देने लगा है। इन पत्थरों को गुआपेरल के डोलमेन के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा इनको स्पेन का स्टोनहेंज भी कहा जाने लगा है। इटली के उत्तर में स्थित नदी के सूख जाने के बाद वहां की तलहटी से एक दूसरे विश्व युद्ध के समय का बम मिला है। ये बम नदी की तलहटी में था और अब तक फटा नहीं था। उत्तरी इटली में ही सत्तर वर्षों में सबसे अधिक सूखे की, की मार भी साफ तौर पर देखी जा रही है। यहाँ की गा लेक से वो पत्थर बाहर आ गए हैं जो सदियों से पानी के अंदर थे। सर्बिया की डैन्यूब नदी में भीषण गर्मी के बाद पानी का स्तर गिरने से इसमें डूबा एक युद्धक जहाज ही बाहर आ गया है। दूसरे विश्व युद्ध के समय ये जहाज जर्मन नौसेना का हुआ करता था। इसी तरह से जर्मनी में डच सीमा के करीब राइन के निचले इलाके में भी काफी कुछ चीजें अब पानी से बाहर आ गई हैं। यहाँ की नदी में अठारह में डूबी लकड़ी की एक नाव जिसका नाम द एलिजाबेथ था अब पानी के बाहर आ चुकी है। कहा जाता है कि इसमें रखे सामान में विस्फोट होने की वजह से ये नाव नदी में समा गई थी। इस हादसे में एक दर्जन से अधिक लोग मारे गए थे। राइन नदी का जलस्तर कम होने से यहाँ से एक साइकिल भी बाहर आ गई है। स्पेन में भी भीषण गर्मी की वजह से नदियों और झीलों का जलस्तर काफी गिर गया है। यहाँ पर 1990 के दशक में लिमिया नदी पर बांध बनने के बाद अचेरिदो नाम का एक गांव पूरी तरह से जलमग्न हो गया था। इस अब वो पूरी तरह से बाहर आ चुका है। भीषण गर्मी का प्रकोप केवल यूरोप तक ही सीमित नहीं रहा है, बल्कि इसके बाहर भी ऐसा ही हुआ है। इसकी वजह से कई देशों में नदियों का जलस्तर काफी कम हो गया है। इराक की टिग्रिस नदी का जलस्तर गर्मी की वजह से इतना कम हो गया है कि वहां पर 3400 साल पुराना एक शहर ही पानी से बाहर आ गया है। पुरातत्वविदों के मुताबिक इसका नाम जाखिकू है, जो सन 1400 ईसा पूर्व तक मित्तानी साम्राज्य का एक महत्वपूर्ण केंद्र था। इस साम्राज्य का कभी उत्तरी मेसोपोटामिया और सीरिया के बड़े हिस्से पर राज हुआ करता था।